आज की इस वीडियो में बात करेंगे first aid and health से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न और उसके उत्तर के बारे में, जिसको आप लोग बोलते हैं प्राथमिक चिकित्सा एवं स्वास्थ्य। ये एक अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है जिसकी परीक्षा बीए, बीएससी, बीकॉम के सेकेंड सेमेस्टर के छात्रों को देनी ही देनी होती है। अनिवार्य प्रश्न पत्र होता है, अगर ये परीक्षा नहीं देंगे तो आप फेल माने जाएंगे, ठीक है। और ये जो परीक्षा होती है आप सभी को मालूम होगी, शायद नहीं मालूम तो मैं बता दूं, ऑब्जेक्टिव होती है, एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन रहेंगे, जो सही होगा उसको आपको टिक करना होगा ओ एम आर शीट पे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं जी, अनिवार्य प्रश्न पत्र जिसका नाम है first aid and health, तो इसमें चार जगह से प्रश्न आएंगे, ठीक है। फर्स्ट यूनिट से, सेकेंड यूनिट से, थर्ड यूनिट से, फोर्थ यूनिट से। तो करीब करीब नब्बे परसेंट जो प्रश्न है ये चार यूनिट से आएंगे, जो कि आप लोगों के समझते हैं। पहला आप लोग देख पा रहे प्राथमिक चिकित्सा का परिचय, दूसरा ये है, तीसरा आधारभूत यौन शिक्षा है, और चौथा आपका मानसिक स्वास्थ्य व मनोवैज्ञानिक प्राथमिक चिकित्सा है। तो आज की इस वीडियो में है हम बात करेंगे आधारभूत यौन शिक्षा से जुड़े महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। फर्स्ट यूनिट, सेकेंड यूनिट, इससे पहले के वीडियो हमने कवर कर रखा है। अब हम बात करेंगे आज थ्री यूनिट से जुड़े मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, और जो कि आधारभूत यौन शिक्षा से जुड़े क्वेश्चन है। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे प्रथम प्रश्न है वो है कि यहाँ पर जो आ, दी गई है, दिया गया है रिक्त स्थान, यहाँ पर क्या फिल किया जाएगा। कहने का मतलब ये है कि एक जरायुज है, कौन है? गाय है, बतख है, छिपकली है, मछली है, ठीक है। तो एक विशेष ध्यान सुनेगा, गाय एक जरायुज है, गाय एक जरायुज है, यहाँ पर राइट आंसर आ होगा, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से अंड प्रजक तंतु है, तो इन ऑप्शनों में से अंड प्रजक जंतु कौन सा है वो आपको बताना है, ठीक है। तो लगभग लगभग सभी के जो मतलब कि अंडा बनता है फिर बच्चे होते हैं, वो सांप में भी होता है, आपने देखा है, कछुआ में भी होता है, बतख में भी होता है, इसलिए यहाँ पर राइट जो आंसर होगा हो जाएगा उपर्युक्त में से कभी, क्योंकि ये सभी अंड प्रजक जंतु हैं, इसलिए द होगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि नर में पाया जाने वाला प्रमुख जनन अंग है, तो जो नर होते हैं उनमें कौन सा, ठीक है, या फिर प्रमुख जनन अंग पाया जाता है। ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, जो उत्तर सही होगा उस पर आपको टिक करना होगा। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर होगा वो होगा बा नंबर वृषण, ठीक है, वृषण। नेक्स्ट प्रश्न है कि शुक्राणु के माध्य शुक्राणु के मध्य भाग का निर्माण होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, तो इनमें जो राइट आंसर है वो आपको बताना है। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा शुक्राणु के मध्य भाग का निर्माण माइटोकॉन्ड्रिया से होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लेडिग कोशिकाएं, ठीक है, पाई जाती हैं, तो लेडिग कोशिकाएं इन ऑप्शनों में से कहाँ पर पाई जाती हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा वृषणों में पाई जाती हैं, ठीक है, कहाँ पर? वृषणों में, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगला प्रश्न है कि मानव में निषेचन होता है भाई, तो मानव में निषेचन कहाँ पर होता है? यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए गए हैं। मानव में, यहाँ पर ध्यान रखेंगे, मानव की बात हो रही है, ओके। तो मानव में जो निषेचन होता है वो होता है फैलोपियन नलिका में, ठीक है, फैलोपियन नलिका में, क्योंकि योनि ये महिला संबंधित हो, गर्भाशय भी महिला संबंधित हो गया, ठीक है, ये भी मान के चलिए आपका प्रजनन से संबंधित हो गया, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका द हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राथमिक लैंगिक जनन अंग है, तो निम्नलिखित में से जो सबसे पहले लैंगिक जनन अंग है उसका क्या नाम है, ठीक है। तो ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सा, वृषण है। क्या? वृषण, याद रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन किसके द्वारा होता है या फिर उत्पादन होता है। ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, जो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर होगा हो जाएगा वृषण द्वारा होता है टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन वृषण द्वारा। अगला प्रश्न है कि नर एवं मादा युग्मक के संयोजन से क्या बनता है, ठीक है। तो नर एवं मादा के युग्म के संयोजन से जो बनता है उसका नाम है युग्मनज, ठीक है, युग्मनज। काफ़ी आप लोग स्मार्ट छात्र हैं, बीए कर रहे हैं, तो आप लोग इन सभी प्रश्नों का जो हिंदी मीनिंग है आप लोग समझते होंगे, मुझे वो बताने की आवश्यकता नहीं है, बस आपको ध्यान देने की आवश्यकता है बस। अगला प्रश्न है कि काऊ पर ग्रंथ उपस्थित है, काऊ पर ग्रंथ कौन सी उपस्थित है? यहाँ पर ऑप्शन दिए गए, इनमें जो उत्तर सही होगा हो जाएगा आ, नर में, ठीक है। अगला प्रश्न है कि द्वितीय लैंगिक लक्षणों द्वारा क्या होता है? तो द्वितीय लैंगिक लक्षणों द्वारा नर तथा मादा के बीच अंतर प्रकट होता है। लक्षणों द्वारा क्या होता है? नर और मादा के बीच डिफरेंस, ठीक है, दिखाई देता है या अंतर प्रकट होता है। राइट आंसर ब होगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों को समझते हैं कि शुक्रजनक नलिकाओं के आसपास के स्थान को क्या कहा जाता है? तो शुक्रजनक नलिकाओं के आसपास के स्थान को जो कहा जाता है उसका नाम है अंतराली स्थान, ठीक है। क्या? अंतराली स्थान, आ नंबर सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि महिला युग्मक मुक्त करने वाला अंग, तो महिला युग्मक मुक्त करने वाला अंग है इन ऑप्शनों में से अंडाशय, याद रखेंगे, सा नंबर सही उत्तर।
अगला प्रश्न है कि वाहिनी जो शुक्रवाहिनी को जोड़ती हैं वह प्रोटेस्ट ग्रंथ के अंदर मूत्र मार्ग से जुड़ जाती हैं, कौन सी वाहिनी है? तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका बा नंबर अवखलन वाहिनी, स्खलन वाहिनी बा नंबर। अब बढ़ेंगे अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि तीन से पाँच दिनों तक चलने वाले सामान्य नियमित मासिक धर्म की स्थिति को आ, किस रूप में जाना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, जो सही उत्तर होगा वो आपको बताना है, ठीक है। इसका जो सही उत्तर होगा हो जाएगा अनर्तव, ठीक है, अनर्तव के रूप में जाना जाता है नियमित मासिक, ये आप लोग समझ गए होंगे, जिसको पीरियड बोला जाता है, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं कि पीत पिंड प्रावस्था कितने दिनों की होती है? तो वो जो दिन की जो संख्या है वो है चौदह, फोर्टीन, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रजोनिवृत्ति जो पचास वर्ष की आयु से पहले होती है तथा सर्जरी या अन्य चिकित्सा स्थिति के कारण नहीं होती है, उसे क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है प्राकृतिक रजोनिवृत्ति, ठीक है। सही उत्तर आ नंबर होगा। अगला प्रश्न है कि युग्मनज के विदलन द्वारा निर्मित छोटी कोशिकाएं क्या कहलाती हैं? तो भाई युग्मनज के विदलन द्वारा जो निर्मित होती हैं या फिर बनती हैं वो छोटी कोशिकाएं, उनका जो नाम होता है वो होता है कोरकखंड। क्या होता है? कोरकखंड कोशिकाएं कहलाती हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि लैंगरहैंस का उपद्वीप मानव शरीर के किस अंग में या किस जो बॉडी होती है उसके किस अंग में स्थित होता है या फिर पाया जाता है? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा यानी कि सही उत्तर होगा वो हो जाएगा बा, वो अग्नाशय में पाया जाता है, याद रखेंगे। अगला प्रश्न है कि नाभि रज्जु में क्या होता है, वो आपको बताना है इन ऑप्शनों में से। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आ नंबर, यानी कि नाभि, ठीक है, नाभि रज्जु में दो धमनियां एवं एक सिरा होता है। इस रिक्त स्थान में आ नंबर ये भरा जाएगा। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है कि नर में वृषण कोश स्थित रहता है, नर में वृषण कोश स्थित रहता है कहाँ पर? ऑप्शन यहाँ पर दिए गए, सही उत्तर इसमें होगा सा नंबर, यानी कि उदर गुहा के बाहर स्थित होता है। ध्यान से समझेंगे, ठीक है। अगला है कि मुर्गी के अंडे को चूजा बनने में लगभग कितने सप्ताह का समय लगता है? तो मुर्गी के अंडे को चूजा बनने में लगभग जो समय लगता है वो है, ठीक है, तीन सप्ताह का समय लगता है, तीन सा नंबर। ओके, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि हमारे शरीर से प्रतिदिन लगभग कितना द्रव मूत्र के रूप में बाहर निकलता है? ठीक है, तो, तो कितने लीटर निकलता है? सही उत्तर इस प्रश्न का होगा, जो छात्रों को मालूम बेशक कमेंट सेक्शन में अपनी राय या फिर गेस कर सकते हैं, ठीक है। ओके, तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा सा नंबर। क्या होगा? सा वन पॉइंट फाइव, यानी कि करीब करीब, ठीक है, डेढ़ लीटर के करीब, ठीक है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है कि मूत्र में जल की मात्रा सामान्यतः कितने प्रतिशत होती है? तो जल में मूत्र की, मूत्र में, ठीक है, जब आप पेशाब जाते हैं, टॉयलेट करते हैं, तो उसमें जल की मात्रा सामान्यतः जो होती है वो 96% होती, बाकी के अन्य जो तत्व निकलते हैं वो होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शरीर का प्रतिरक्षण निम्न प्रकार का होता है, यानी कि किस प्रकार का होता है इन ऑप्शनों में से। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा आ नंबर, स्वाभाविक तथा उपार्जित होता है। ओके, नेक्स्ट प्रश्न है कि सर्वप्रथम एड्स वायरस कब देखा गया था? इस प्रश्न के बारे में हमने पिछली वीडियो में आपको बताया भी था, लेकिन फिर से क्वेश्चन रिपीट हो रहा है तो फिर से इसका उत्तर आप लोग जानिए। सर्वप्रथम एड्स वायरस जो देखा गया था वो देखा गया था उन्नीस सौ इक्यासी में, बा नंबर सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि एड्स ए I D S का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें जो सही उत्तर होगा आपका वो हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिस, ठीक है, डिफिशियंसी सिंड्रोम, सा नंबर सही उत्तर, याद रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि एच आई वी से प्रभावित होने वाली कोशिका का नाम। तो एच आई वी से प्रभावित होने वाली कोशिका का नाम है T four. Okay, the number. Next प्रश्न आप लोगों के समझते है कि उन्नीस सौ चौरासी में किस वैज्ञानिक ने एच आई वी का आविष्कार किया था? ध्यान से इसका उत्तर सुनेंगे, महत्वपूर्ण है। तो ठीक है, आविष्कार किया गया था रॉबर्ट सी गैलो के द्वारा, ठीक है, रॉबर्ट सी गैलो के द्वारा। अगला प्रश्न है कि विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व एड्स दिवस जो है वो मनाया जाता है, ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर, एक दिसंबर को। सा नंबर सही उत्तर।
अगला प्रश्न है कि कहाँ पर पहुँचिए, एक बार एक बार फिर से देखते हैं। हाँ तो अगला प्रश्न ये है कि एड्स की सीरमी जांच के लिए उपयुक्त प्रमुख परीक्षण कौन सा है या फिर परीक्षण है? तो यहाँ पर कौन सी किट यूज की जाएगी? ऑप्शन देंगे, इनमें जो सही उत्तर आपका हो जाएगा, छात्रों को मालूम तो बेशक कमेंट सेक्शन में आप सभी अपनी राय दे सकते हैं, ठीक है। इसका राइट आंसर हो जाएगा एलिसा किट परीक्षण में यूज की जाती है जांच के लिए, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि एड्स के उपचार की औषधि है, यानी कि जो एड्स हो जाता है तो उसके उपचार के लिए कौन सी दवा होती है? तो ऑप्शन इसमें दिए गए, इनमें राइट आंसर हो जाएगा जाइडो उडाइन, ठीक है, जाइडो उडाइन याद रखेंगे। एड्स की जब समस्या हो जाती है तो आपको यही दवा दी जाती है। आ नंबर सही उत्तर। अगला प्रश्न है कि इन ऑप्शनों में से या फिर निम्नलिखित में से किसको छोड़कर अग्र पीयूषिका का हार्मोन है, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से जो सही उत्तर होगा वो आपको बताना है, ठीक है। सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सा, यानी कि पैरा थायराइड हार्मोन पीटीएच। अगला प्रश्न है कि इंसुलिन ग्रंथ द्वारा स्रवित होता है, क्या स्रवित होता है? तो इंसुलिन, ठीक है, इंसुलिन अग्नाशय ग्रंथ द्वारा स्रवित होता है, यहाँ पर भरा जाएगा सा नंबर, ठीक है, इस रिक्त स्थान में। अगला है कि निषेचन में क्या होता है? तो निषेचन में ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पर भरा जाएगा, ठीक है, डिम्ब, डिम्ब वाहिनी, क्या भरा जाएगा? डिम्ब वाहिनी नलिका में होता है निषेचन, ठीक है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है कि हाइप, ठीक है, हाइपोथैलेमस का कौन सा कार्य नहीं है इन ऑप्शनों में से? तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा द नंबर, स्रवित एफ एस एच। अगला प्रश्न है कि डिम्ब ग्रंथियों की संख्या कितनी होती है? तो डिम्ब ग्रंथियों की जो संख्या होती है वो आपको बताना है, इसमें राइट आंसर हो जाएगा दो, ठीक है, आ नंबर। अगला प्रश्न है कि घुमावदार <clears throat> पतली दीवार वाला भाग होता है, तो घुमावदार पतली दीवार वाला जो भाग होता है उसको कहा जाता है एम्पुला, ठीक है। अगला है कि वक्र या मूत्रपिंड, फेफड़े तथा त्वचा क्या कहलाते हैं, क्या अंग कहलाते हैं, ठीक है। तो वो अंग जो कहलाते हैं उनका नाम है उत्सर्जन अंग कहलाते हैं, ठीक है, बा नंबर राइट आंसर। मूत्रपिंड संख्या में कितने होते हैं? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि सा नंबर दो होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि किडनी का वजन कितना होता है लगभग, ठीक है। तो किडनी का वजन जो लगभग होता है वो होता है 120 से 170 ग्राम, द नंबर सही उत्तर।
ठीक है, अगला प्रश्न यहीं पर है कि किसी संरचना अंग्रेजी अक्षर यू के समान होती है, तो कौन सी रचना होती है अंग्रेजी के अक्षर यू के समान? यहाँ पर ऑप्शन देंगे, इन प्रश्नों में से उत्तर हो जाएगा ब नंबर हेनले कूप। नेक्स्ट है कि अंडाशय में अंडाणु का निर्माण होता है किसके द्वारा होता है? ऑप्शन दिए गए इनमें से जो सही उत्तर है वो आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। राइट आंसर इसका हो जाएगा ब नंबर, ठीक है, अंडजनन द्वारा। अगला है कि पीयूष ग्रंथि को मास्टर अंतःस्रावी ग्रंथि के रूप में जाना जाता है जो नियंत्रण में होता है, ठीक है, कौन सी ग्रंथि है, ठीक है, कौन से ग्रंथ के? ऑप्शन इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सा नंबर, यानी कि आ नंबर कौन सा हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, कौन सा आएगा सा नंबर, अधश्चेतक। ओके, नेक्स्ट है कि अग्नाशय की कोशिकाओं द्वारा स्रवित हार्मोन की रासायनिक प्रकृति क्या है? तो इस प्रश्न का उत्तर राइट हो जाएगा, आप सभी को मालूम तो कमेंट में जरूर बताएं, ठीक है। सही उत्तर इसका हो जाएगा आपका पॉलीपेप्टाइड, ठीक है, द नंबर। चलिए नेक्स्ट है कि अंतःस्रावी ग्रंथ जो शरीर की जैविक घड़ी को स्थापित करने में योगदान करती है उससे किस रूप में जाना जाता है? तो उसको जाना जाता है पीनियल ग्रंथ के नाम से, ठीक है। अगला है कि एक अंतःस्रावी ग्रंथ नहीं है, तो इनमें से जो एक अंतःस्रावी ग्रंथ नहीं है उसका नाम है लार ग्रंथि, ठीक है। ओके, अगला प्रश्न है कि आधारी चयापचय दर को कौन सी ग्रंथ नियंत्रित करती है? तो उस ग्रंथ का जो नाम है वो है थायराइड, ठीक है, आ नंबर सही उत्तर। ओके, नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि अधिवक्र ग्रंथियों का कौन सा हार्मोन जननांग से लिंग हार्मोन का पूरक है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सा नंबर, ठीक है, कौन सा होगा सा नंबर, गानेडो गानेडोकार्टिकाइड जैसे एंड्रोजन, ठीक है। अगला प्रश्न है कि इनमें से किस ग्रंथ से स्राव पुरुष एवं महिलाओं के बीच भिन्न होता है? ठीक है, तो उस ग्रंथ का नाम है जनन ग्रंथ, सा नंबर सही उत्तर। अगला प्रश्न आप लोगों के समझते हैं कि इनमें से कौन सा हार्मोन पश्च पीयूषिका द्वारा निर्मित होता है? ठीक है, तो उसका नाम है ऑप्शन नंबर सही होगा इसका द नंबर एडीएच द्वारा निर्मित होता है। ओके, ठीक है। अगला प्रश्न है आप लोगों के समझते हैं कि किस जनन परत से रक्त तथा परिवहन तंत्र का उद्भव होता है? ठीक है, तो उस का नाम है, ध्यान से सुनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तो उत्तर हो जाएगा आपका कौन सा, फिर से सुनेंगे, यहाँ पर सही उत्तर होगा आपका मिजोडर्म, ठीक है, जनन परत से रक्त तथा परिवहन तंत्र का उद्भव होता है मिजोडर्म से। अगला है कि निम्नांकित में से कौन द्विगणित संरचना है? तो निम्नलिखित में से जो द्विगणित संरचना उसका नाम है युग्मनज, ठीक है। अगला है कि प्रोजे, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का स्रवण होता है, ठीक है, किससे होता है, ठीक है। तो वहाँ पर ऑप्शन दिए गए, इनमें जो सही उत्तर आपका हो जाएगा हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, कार्पस ल्यूटियम से, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है कि मानव मादा में गर्भकाल है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए, इनमें जो सही उत्तर होगा वो आपको मालूम ही होगा शायद, ठीक है, सा नंबर सही उत्तर उसका, ठीक है, नाइन माह। ओके, अगला प्रश्न है कि ए, कोरक की गुहा कहलाती है, तो जो कोरक की गुहा कहलाती है वो ब्लास्टोसील, ठीक है, आ नंबर सही उत्तर। अगला है कि स्तनपा स्तनपायी जीवों में नर हार्मोन की उत्पत्ति कहाँ होती है, ठीक है, तो यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा आपका अंडकोश में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में त्वचा क्या बनाती है, तो जो त्वचा है, ठीक है, जो त्वचा होती है वो एक्टोडर्म, ठीक है, एक्टोडर्म बनाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरुषों में पाया जाता है, निम्नलिखित में से कौन पुरुषों में पाया जाता है, तो निम्नलिखित में से जो पुरुषों में पाया जाता है उसका नाम है काउपर ग्रंथ, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ध्यान से सुनेंगे, प्रत्येक मासिक चक्र के दौरान अंडोत्सर्जन होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें सही उत्तर हो जाएगा हो जाएगा बा, ठीक है, कौन सा सही हो जाएगा, बा, एक अंडाणु का, ठीक है, प्रत्येक मासिक यानी कि जो पीरियड्स आते हैं, ठीक है, जो सर्किल होता है उसके दौरान अंडोत्सर्जन होता है एक अंडाणु का, ठीक है। तो ये प्रश्न एक हो जाएगा, बा नंबर सही। तो आज की इस वीडियो में करीब करीब हमने आ, करीब करीब हमने अस्सी सत्तर अस्सी क्वेश्चन करीब डिस्कस किए और उसका उत्तर बताएं। आई होप आपकी परीक्षा के लिए हेल्पफुल साबित हो सकते हैं और कई प्रश्न आपकी परीक्षा में इसमें से आएंगे। ज़्यादा हम वीडियो लंबी नहीं बना सकते क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन रखेंगे तो वीडियो बहुत लंबी होगी, हम नहीं चाहते तो आपका टाइम वेस्ट हो, इसलिए हम थोड़े थोड़े क्वेश्चन करके आपको हम पढ़ा रहे हैं और आपके एग्जाम की तैयारी करा रहे हैं। पीडीएफ प्राप्त करना है तो Telegram और व्हाट्सएप पे मैसेज करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।